गुड इवनिंग दोस्तों, हाउ आर यू all. आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई फिल्म जो कि हाल ही में amazon primevideo पे रिलीज हुई है। फिल्म का नाम है shakuntaladevi. दोस्तों फिल्म के बारे में और बात करेंगे, बट उसके पहले अगर आप इस मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे वो नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं। इस वीडियो को Like करें, Like करने के बाद इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, और नीचे Comment सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। बात करते हैं फिल्म के बारे में। shakuntaladevi, जो shakuntaladevi जी थी उन्हीं का biopic है, उन्हीं के ऊपर ये फिल्म बनाई गई है। It's a proper biopic. Film की कास्ट के बारे में बात करूँ तो shakuntaladevi जी के रोल में है vidyabalan, उनके पति का रोल कर रहे हैं जिशु सेनगुप्ता और उनकी बेटी का रोल कर रही है sanyamalhotra। फिल्म के दिग्दर्शक है Anu Menon. ये फिल्म काफ़ी पहले, अ, लॉन्च हुई थी, यानी कि, अ, इसके बारे में काफ़ी दिनों से बातें चल रही थी, but due to this Covid scenario and all that stuff ये काफ़ी डिले हुई। हालांकि ये थोड़ी पहले रिलीज़ के लिए, अ, स्लेटेड थी, बट 31 जुलाई 2020 को ये primevideo पर रिलीज़ हुई। इस फिल्म का टोटल टाइमलाइन है 2 घंटे 7 minute, falls under drama category and release के बाद इसे 6.2 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिल चुका है आईएमडीबी पर। तकरीबन तकरीबन 5800 लोगों ने इसे रेट किया है। फिल्म के बारे में बात करूं तो दोस्तों फिल्म ठीक ठाक लगी मुझे। मैं, आ, फिल्म ख़राब है या फिल्म बुरी है ऐसा नहीं कहूँगा, बट कहीं ना कहीं the extraordinary of Shakuntala Devi was lost somewhere in the film, ऐसा मुझे लगा। फिल्म के कैमरा की बात करूँ तो camera was quite okay, it was quite more of a commercial camera और ज़्यादातर देखा जाए तो कुछ खास कैमरा वर्क मुझे लगा नहीं, out of the world camera work मुझे कुछ लगा नहीं उसमें, but it was all in all okay camera work. Production design काफ़ी बढ़िया है। ओवरऑल एक shakuntaladevi जी का जो पूरा का पूरा जर्नी है, from being a childhood genius to the genius who broke the records all over the world till उनकी बेटी बड़ी होने तक and that court dispute and everything, वो भी प्रोडक्शन डिज़ाइन के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो एरा काफ़ी अच्छे तरीके से उन्होंने दिखाया है। vidyabalan के ऊपर जो काम किया गया है कैरेक्टर के तौर पर, being as a production designer, उनका कॉस्ट्यूम्स का हो, उनका हेयर स्टाइलिंग का हो, वो अप टू द मार्क है। It is very much following Shakuntala Devi's all the ages and, uh, उनके आजू बाजू भी जो काम किया गया है कैरेक्टर्स पे in terms of production design काफ़ी अच्छा है। साउंड में ज़्यादा कुछ खास काम है नहीं, टू बी ऑनेस्ट एक या दो सॉन्ग्स है पूरे फिल्म में जो कि नेसेसरी नहीं लगे। As I am saying to 2 घंटे 7 मिनट की फिल्म है, उसमें भी दो सॉन्ग्स कुछ खास नेसेसरी लगे नहीं, बट ठीक है। और एडिटिंग मुझे अच्छा लगा, क्रिस्प एडिटिंग है और क्रिस्पियर फिल्म हो सकती थी अगर वो गाने हटाते और थोड़ा सा अगर फिल्म का टोनल वैल्यू या फिल्म का जो कंसंट्रेशन है वो कहीं और शिफ्ट होता तो और थोड़ा ज़्यादा मज़ा आता।
The things which I liked और the things which I felt good about the films were, number one, acting. Vidyabalan has done a fantastic job as always in terms of acting. Then may it be her dialect of being a South Indian girl to her journey, कैसे कैसे उनका रुतबा बदलते जाता है, रुतबे के साथ उनका कैसे कैसे बिहेवियर बदलते जाता है, जो कैरेक्टर उन्होंने पकड़ा है वो बहुत सही किया है। sanyamalhotra कहो, अमित साध कहो, जिशी सोनी गुप्ता कहो, इन्होंने कैरेक्टर्स बहुत अच्छे पकड़े हैं। एनिमेशन जो कुछ भी किया है थोड़ा बहुत टू डी एनिमेशन वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा इस फिल्म के बारे में।
मैंने जंग लड़नी
To be honest, that's all which I have liked about the film. Now coming to the films which I didn't like about the film. Number one, storytelling. Somewhere down the line it is a lost subject. Shakuntala Devi एक मैथ्स जीनियस थी, उनके ऊपर भगवान का हाथ था कहो या ये दैवी शक्ति थी कहो, but she used to do some magic. There was something in her calculations कि वो कंप्यूटर से भी तेज थी, उन्हें humancomputer बोला गया था। बट वो फिल्म के पहले पाँच मिनट में हमें रियलाइज हो जाता है कि ओके दिस इज इट, आगे क्या, आगे दो घंटे सात मिनट में क्या देखूं। और ओवरऑल आगे अगर आप देखें तो उसमें दो घंटे सात मिनट तक उनका, उनके इमोशंस, उनके फैमिली के झगड़े, उनके फैमिली के लफड़े, उनके पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादातर बात की गई है। उनके, उनके पति के साथ के इशू, उनका जो एक, अ, अड़ियल नेचर था कि मैं हमेशा सही रहती हूँ, मैं कभी गलत नहीं होती, वो, या उनके, उनके बेटे के साथ के इशू, मेड भी बेटी के शादी के पहले, मेड भी बेटी के शादी के बाद, ये पूरी फिल्म उनके पर्सनल लाइफ के इश्यूज में कहीं ना कहीं खो गई ऐसा मुझे लगा। But somewhere around the line she also developed her mathematical skills. You know, एक सीन है पूरे फिल्म में जहाँ पे उनकी बेटी वैदिक मैथ्स के थ्रू कैसे एक इक्वेशन चुटकियों में सॉल्व करती है ये दिखाया है। Then there is one scene where she is been interviewed by British radio where she answers faster than the computer but the answer is wrong. So she says, you know, एक क्वेश्चन उन्हें पूछा जाता है जहाँ पे वो कहती है कि ये क्वेश्चन ही गलत है, जबकि कंप्यूटर आंसर देता है उसका। एंड देन शी टेल्स कि यू नो ये क्वेश्चन क्यों गलत था, ये क्वेश्चन का कभी भी आंसर कैसे नहीं आएगा। सो अगर उनके मैथमेटिशियन स्किल्स के ऊपर और थोड़ा दिखाया जाता, दो घंटे सात मिनट की फिल्म है, एक डेढ़ घंटा अगर उनके मैथमेटिशियन स्किल्स पे दिखाया जाता और फिर थोड़ा बहुत उनके लाइफ के प्रॉब्लम्स, उनके लाइफ में उन्होंने कैसे क्या क्या अचीव किया वो दिखाते, you know the entire film was about, to be honest, Shakuntala Devi has a magical skill in her, uh, uh, you know, godly skill in her. She does shows from that skill, she creates her own identity, she gets successful. That's it. The film was finished for me in like 5 to 6 minutes, not more than 20 minutes. After 20 minute के बाद मैं खुद बोर होने लगा था कि ये क्या बना है। मतलब मुझे, मैं नहीं चाहता shakuntaladevi ने अपने लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स उसके क्या प्रॉब्लम्स फेस किए जहाँ तक है वहाँ पर वो पहुँचने के लिए, वो बात अलग होती है, एक स्ट्रगल दिखाना अलग होती है, बट उनका कहीं पर स्ट्रगल दिखाया नहीं। इट वॉज लाइक वो गई, वो जीत गई, वो गई, वो जीत गई, वो जीत गई। मे बी, मे बी वो ऐसा ही रहा होगा, but somewhere down the line being such a genius on this face of earth, you have to work on yourself. कहीं ना कहीं पर तो होमवर्क किया होगा कुछ ना कुछ तो, तो वो क्या टेक्निक्स थी, वो कैसी थी, you know. So I really feel कि you know this is somewhere down the line एक lost subject, another waste of a biopic, another waste of a story. This is what I feel. Camera could have been better, the production design could have been better. वो बहुत ग्लूमी ग्लूमी सा लगा मुझे। आई होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए, और मैं ये नहीं कह रहा कि ये बहुत घटिया फिल्म है या ये बहुत ही खराब फिल्म है, but this is what I felt about this film after watching, and I will still ask you to watch this film because ये किसी कैरेक्टर की कहानी है, किसी जीनियस की कहानी है जो आपको एक्सपीरियंस करनी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। It's available on Prime Video, please go and watch it. Also let me know below आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक करें, मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। Also, if you are here for the first time and if you are liking my videos, then please subscribe to the channel and hit that notification bell. It helps me growing my channel. Before I go, please do take care of yourself, stay home or go out, but please keep using your mask, keep social distancing from everyone and keep sanitizing yourself. चीज़ें अभी ओपन हो रही है, बट इसका मतलब ये नहीं कि जो प्रॉब्लम था वो कम हो गया है, वो कहीं ना कहीं वहीं पर है। मे बी वैक्सीन आएगा, सब कुछ होगा, एक दिन सब कुछ सही होगा, यही भगवान के पास प्रे करेंगे। मिलूंगा आपको एक और ऐसे वीडियो के साथ, तब तक have a great night and bye bye.